Hi guys, this is Manmohan Gupta from Vidyamandir Classes. Sir, इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कि जो करंट सिनेरियो है, जो Covid टाइम्स है, you know it very well, it's a you know everyday situation, it's like it's in every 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 home. तो इस टाइम पे स्टूडेंट्स को क्या अप्रोच फॉलो करनी चाहिए, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, पढ़ाई कैसे करनी चाहिए, तो जिस तरह से कि उनकी जो ये जो Covid है उनको अफेक्ट तो कर रहा है लेकिन उनकी पढ़ाई को बुरी तरह अफेक्ट ना करे, तो इस टाइम में से अपना बेस्ट आउटपुट कैसे निकाल सकते हैं, अपनी परफॉर्मेंस को मैक्सिमाइज कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में उस पर बात करूंगा मैं। तो before I start this video, let me you know let me go through कि सिचुएशन अभी क्या है। तो अब पहले देखो कि कुछ चीज़ें अच्छी हो रही हैं हमारी लाइफ में और कुछ चीज़ें ख़राब भी हो रही हैं। तो सबसे तो बड़ा नेगेटिव है जो वायरस ने सबको घर में बिठा दिया है। तो हम देखें कि कोई फिजिकल क्लासेस school में आप अटेंड नहीं करी है आपने और कोचिंग में भी नहीं गए हैं, और उसका मुझे पता है, मैं खुद टीचर हूँ, मैं खुद पढ़ाता हूँ क्लास में खड़े होकर, मैं खुद स्टूडेंट से इंटरेक्ट करता हूँ, उनके डाउट सॉल्व करता हूँ क्लास के बाद। तो ये सब नहीं हुआ है। और एक स्टूडेंट को एक टीचर सामने खड़े होकर पढ़ा रहा है, वो एक जो एक कनेक्शन बनता है वो नहीं बना आपका। जो भी हो रहा है इस टाइम, या तो लाइव कर रहे हैं आप या ऑनलाइन वीडियो देख के पढ़ाई कर रहे हैं, तो जो कि अच्छी बात नहीं हुई है, लेकिन क्या है, सब फेस करना ही है हम लोगों को। फिर एक सोशल लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट है ह्यूमंस के लिए, सोशल लाइफ वो मैं मुझे मैं समझ रहा हूँ कि वो सोशल लाइफ आपकी बिल्कुल नहीं रही होगी पिछले दिनों। कैसे रही होगी? अपने school जा नहीं रहे, अपने दोस्तों से नहीं मिल रहे, अपने सोसाइटी के फ्रेंड्स से नहीं मिल रहे हैं, आप अपने रिलेटिव्स इनके मिलके आपको बात करके अच्छा लगता था, वो भी कहीं चार पाँच महीने से तो वो भी नहीं हुआ है। तो सो, सोसाइटी के साथ जो आप थोड़ा टाइम लगाते हैं अपनी सोशल लाइफ पे, वो बिल्कुल नहीं हुआ है। वो भी थोड़ा ज़रूरी होता है ह्यूमन के you know mind को डेवलप कर होने के लिए। एक एंटरटेनमेंट जो आती थी पहले, जैसे you know being a student कोई बहुत ज़्यादा हर तरह के एंटरटेनमेंट तो नहीं ले सकते थे आप। uh, आप कई बार पेरेंट्स के साथ मूवी देखने चले जाते थे, मूवी रिलीज़ नहीं हो रही है अभी, घर पे तब भी आप टीवी देख सकते हैं अभी, लेकिन एक वो होता है ना, चाहते हैं आप अगर मतलब आप मॉल में चले गए, आप अपनी अपने मार्केट में चले गए आसपास, या आप मूवी देखा है पेरेंट्स के साथ, रेस्टोरेंट में खाना खाने चले गए। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये टाइम ज़्यादा नहीं लगता है इनमें, लेकिन ये ज़रूरी हैं। ये नहीं कि बस किताब को लेके बैठ के पढ़ते रहोगे, वो मेंटल हेल्थ के लिए भी बिल्कुल ठीक नहीं है। तो वो जो एंटरटेनमेंट आता था वो तो चला गया, आ ही नहीं रहा एंटरटेनमेंट। फिर पेरेंट्स हैं, you know parents का अपना एक रोल है, लेकिन कुछ लोग बच्चों को बिल्कुल ये पसंद नहीं आता, और मैं समझ पा रहा हूँ, मैं खुद ही पेरेंट हूँ, क्योंकि हर पेरेंट डिफरेंट भी है वैसे, कि पेरेंट्स सारे दिन घर पे हैं। इससे कुछ लोग आजकल स्टूडेंट्स मेंटली बड़ा डिस्टर्ब हो रहे हैं। अगर पेरेंट्स वीडियो देख रहे हैं, बुरा नहीं मत मानना, क्योंकि हमारी, मैं भी पेरेंट हूँ, हमारी आदत होती है थोड़े दिन में, थोड़ी थोड़ी देर में टोकने की, तू ये क्या कर रहा है, अभी ये कर ले, वो कर ले, पढ़ नहीं रहा, अभी खाना खा ले, मतलब हमेशा पढ़ाई की नहीं बात कर रहे, तभी उनको क्योंकि खुद अपनी लाइफ में इतना कुछ चल रहा है हम लोगों की, तो बच्चा देखता है तो उसको हम कहीं टोक टोक नोक टोक नोक झोंक रोकना टोकना चलता रहता है घर में, और बच्चा वैसे ही इतना स्ट्रेसफुल है, वो इरिटेट हो जाता है। तो अगर स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं तो मैं समझ पा रहा हूँ ये भी आपको एक तरह का बैलेंस बनाना पड़ेगा। कुछ मतलब कई बार वो उन्होंने बोल देते हैं, उनकी सिचुएशन समझ के इग्नोर करना पड़ेगा, लेकिन यस ये प्रॉब्लम है because of Covid, everyone is sitting at home. और जिसका घर मतलब कईयों का छोटे छोटे घर हैं और मतलब पढ़ भी नहीं पा रहे हैं, मतलब वो न्यूज़ भी चल रही हैं, मतलब बाकी सब वो एटमॉस्फेयर पूरा बना हुआ है घर के अंदर, पेरेंट्स भी घर पे हैं, तो बड़ा टफ टाइम है। I can totally understand that. फिर अनसर्टेनिटी ऑफ द फ्यूचर जो है ना, बच्चों को बहुत परेशान है, स्पेशली जो 2020 के बच्चे जिन्होंने इस साल एग्जाम देना था। कैन यू बिलीव 15 जुलाई को एग्जाम होना था, अभी कल परसों न्यूज़ आ गई है कि एग्जाम फर्स्ट सितंबर को होगा मेंस का, फिर एडवांस का 15 सितंबर को होगा। अरे कॉलेज कब खुलेंगे, एग्जाम ही पोस्टपोन होता जा रहा है। और मैं बता रहा हूँ कि फर्स्ट सितंबर को खुलेगा किसने कहा है, वो भी नहीं, वो भी तो पता है कि वायरस कंट्रोल में नहीं आएगा, वैक्सीन बनेगी नहीं, तो फर्स्ट को भी होगा नहीं होगा। इतनी अनसर्टेनिटी है, कहने की बात है, उनको और टाइम मिल गया पढ़ाई का। मैं खुद मतलब स्टूडेंट्स पिंग करते हैं, बात करते हैं, वो कहते हैं टाइम मिल गया, वो साला एग्जाम हो के ख़त्म हो जाए, फ्री हो जाए, परेशान हो गए हम, हो गई है तैयारी, तैयारी तो कोई पूरी होती नहीं, एक चीज़ पढ़ते हो अगली भूलने लग जाते हो आप, तो कहना कितना रिवाइज करेंगे, कितनी बार करेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब अनसर्टेनिटी से स्टूडेंट्स निकल रहे हैं। और जो जूनियर बैच के हैं, जो 2021 में एग्ज़ाम देंगे, 2022 में देंगे, उनको भी हो रहा है कि हमारा एग्ज़ाम हुआ नहीं है तो हमारे साथ क्या होगा, सिलेबस कम होगा, जनवरी का एग्ज़ाम पोस्टपोन होगा 2021 का, उनको भी नहीं अनसर्टेनिटी, उनको भी नहीं पता। तो हमें एक बार ये ध्यान रखना है कि यार कुछ नहीं पता तो हम अपना अपना सब कुछ अज्यूम ना करें, तो बहुत ज़रूरी है। हम आगे मैं आऊँगा उस पर भी, हम अपनी पढ़ाई करते रहें, क्योंकि कुछ नहीं पता कब क्या होना है, कि हम मानेंगे नहीं कि एग्ज़ाम नहीं होगा, हमारा नहीं होगा, क्या होगा, you know online exam होगा, कैसे होगा, हम अजम्पशन नहीं करेंगे, हम करते रहेंगे अपनी पढ़ाई। फिर जो एंग्जाइटी एक आती है उससे, you know रोज़ मतलब नंबर ऑफ पीपल इन्फेक्टेड बढ़ता जा रहा है, काउंट, डेथ बढ़ती जा रही है, वो घर में वही न्यूज़ हमेशा, पेरेंट्स भी यू नो न्यूज़ भी हम देखें तो हमारा मीडिया भी जो न्यूज़ दे रहा है वो सेम टाइप की न्यूज़ दे रहा है, वो क्या करें, उनकी गलती भी तो नहीं है, यही तो न्यूज़ आएगी, पूरे वर्ल्ड में ये न्यूज़ चल रही है और रोज़ नई वार्निंग आ रही है। वो अब से जो एंग्जाइटी हो रही है कि यार मतलब आदमी मैं पढ़ाई पे फोकस करूँ या अपनी हेल्थ पे या मतलब अपने सर्वाइवल पे, मतलब क्या हो रहा है, मतलब सेम चीज़, मतलब वर्ल्ड कहाँ जा रहा है, एक बड़ा मतलब एक अजीब तरीके का स्ट्रेस आता है। और पढ़ाई तो करनी है आपको, एक बार को पढ़ाई तो करनी, काम तो करना ही है, मतलब एटमॉस्फेयर नॉर्मल नहीं है। या तो ये हो कि पढ़ाई भी भाई पता है एग्ज़ाम नहीं होंगे और अपने बोर्ड के हिसाब से एडमिशन होगा, तो आप पता है कि भाई ये अब पढ़ाई भी करनी है और ये सिचुएशन भी चल रही है, तो अजीब सी एंग्जाइटी जो स्टूडेंट्स में आ रही है। तो ये मैं समझ रहा हूँ ये लाइफ आपकी इन चीज़ों से बहुत चेंज हुई है जो मैंने यहाँ पे प्रेजेंट किया है अभी। तो लेकिन हम क्या कर सकते हैं इन चीज़ों को कोप अप करने के लिए, वो मैंने कुछ चीज़ें मैं आपको अभी बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं बात करूँगी, देखो कुछ चीज़ें पॉजिटिव भी हुई हैं। लाइफ है ये, नेगेटिव मैं करूँ 90 हुआ, 90% नेगेटिव हुआ होगा, लेकिन 10% पॉजिटिव भी है। बड़ा मुश्किल है, लेकिन हमें थोड़ा पॉजिटिव भी देखना चाहिए कि you know कि मतलब भगवान ने किया है या किसने, ह्यूमन ने किया है, किसने किया है, नेचर ने किया है, लेकिन एक पॉजिटिव चीज़ें भी अच्छी हुई हैं, उनको ध्यान रखेंगे तो नेगेटिव को फेस करने की एनर्जी आती है हमें। कि जैसे फैमिली बॉन्डिंग काफ़ी घरों में इम्प्रूव हुई होगी, ठीक है, वो पेरेंट्स नोक-झोंक करते हैं अलग बात है, लेकिन कितना ऐसा था कि पेरेंट्स इतने बिजी रहते थे, भाग दौड़ कर रहे हैं और आपस में फैमिली टाइम स्पेंड नहीं कर पाती थी। वो इतने एग्जाम्पल हैं, मैं इतना देखा है, अपने रिलेटिव्स में भी देखा है, अपनी फैमिली में भी देखा है कि एक वो बॉन्डिंग ज़्यादा हो रही है। उल्टा लोग कई बार ज़्यादा फ़ोन पे, ज़्यादा you know internet पे, जूम पे, व्हाट्सएप पे ज़्यादा बात कर रहे हैं जितना पहले हैं, रिलेटिव्स वगैरह भी। और जो घर में लोग रह रहे हैं उनकी भी बॉन्डिंग अच्छी हो रही है, क्योंकि अब एक, एक मतलब बात करने का टॉपिक भी है और साथ में एक, एक दूसरे की ज़रूरत भी महसूस हो रही है लोगों को, और एक टाइम भी है। जो भाग लोग इतना भाग दुनिया भाग रही थी, वो एक उसमें एक रोक लगा है। एक environment is improving, you know that कि पोल्यूशन स्पेशली मेट्रोपॉलिटन टाउन्स का सांस लेना मुश्किल हो रहा था, इतना पोल्यूशन, इतना पोल्यूशन, लेकिन वो उसमें कितनी इंप्रूवमेंट आई है क्योंकि ट्रैफिक कम हो गया है, फैक्ट्रीज उस लेवल पर रन नहीं कर रही हैं, राइट। तो एक जो नेचर जो जिस फॉर्म में दिखनी चाहिए थी, जो एनवायरनमेंट जैसा होना चाहिए, जो कि ह्यूमंस ने उसको डिस्ट्रॉय कर दिया था, वो वापस इम्प्रूव हो रहा है। वैल्यू फॉर मनी अगर आप देखो कि एंड वैल्यू फॉर लाइफ, अब आदमी को होता है कि यार मेरे को पहले छोटी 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 चीज़ों से परेशान होना, लेकिन अब समझ आ रहा है कि यार सांस चल रही है, आदमी जी रहा है, इससे ऊपर दुनिया में नहीं कुछ चाहिए। कि जहाँ पे जो सिटीज़ है बहुत ज़्यादा इन्फेक्टेड है, वहाँ पे लोगों को समझ आ रहा है यार कि मतलब क्या छोटी मोटी चीज़ों से परेशान होते रहते हैं, ये नहीं मिला, वो नहीं मिला, नौकरी अच्छी नहीं मिली, कॉलेज अच्छा नहीं मिला, you know मतलब लाइफ में प्रमोशन नहीं मिली, मेरा बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा, यार सांस तो आ रही है, जी तो रहे हैं कम से कम, इतने लोग तो मर भी रहे हैं। तो एक वैल्यू ऑफ लाइफ का ही पता चला है लोगों को। और वैल्यू ऑफ मनी भी, मतलब वेस्ट ऑफ मनी करना या मनी होना भी, मनी कमाना भी ज़रूरी है, पैसा होना भी चाहिए क्राइसिस के टाइम पे। कि आज प्राइवेट में अगर ट्रीटमेंट कराना हो तो इम्पॉसिबल है, मिडिल क्लास भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, इतना एक्सपेंसिव हो गया है, बिकॉज लिमिटेड लोगों को ट्रीटमेंट मिल सकता है, तो इसलिए एक्सपेंसिव हो गया है। तो वो वैल्यू ऑफ मनी समझ, ये भी समझ आ रहा है, पैसे कम, मतलब पहले हार्डवर्क करके पैसे कमा लिए होते तो आज काम आते, या जो वेस्ट ना किया होता तो आज काम आता। तो वो लोगों को सेंस आ रही है, समझ आ रही है उसकी। और अब जैसे टाइम है, लोगों के पास थोड़ा टाइम बढ़ गया है, टाइम वेस्ट कम हो रहा है, क्योंकि अब ट्रैवलिंग में इतना टाइम वेस्ट होता है, ट्रैवलिंग में स्ट्रेस होता है, जब थक जाते हैं, फिजिकल यू नो टायर्डनेस होती है, घर आके फिर रेस्ट करना पड़ता है। ट्रैवलिंग टाइम अलग है, जो फिजिकल टायर्डनेस से जो रिलैक्स करना पड़ता है टाइम, वो टाइम भी बच गया। तो जो टाइम एक्स्ट्रा बचा है लोगों का, लोग अपने पे लगा रहे हैं टाइम, कि अपने वही टाइम जैसे आप कोचिंग जाते होंगे, अब कई हमारे यहाँ vidyamandir में स्टूडेंट दिल्ली के बाहर से भी आते हैं, पीतमपुरा में जहाँ पढ़ाता हूँ, और वो इतना मतलब पर क्लास में उनके दो तीन चार घंटे तो ट्रैवलिंग के लग जाते हैं। अब वो टाइम उनका बच रहा है इस टाइम पे, और वो टाइम मैं कह रहा हूँ कोई बुरा नहीं, थोड़ा टाइम उन पे अपने पे भी लगा सकते हैं, कोई अच्छा म्यूजिक सुन सकते हैं, कोई अच्छी बुक पढ़ सकते हैं, कोई अच्छा मतलब आर्टिकल पढ़ सकते हैं इंटरनेट पे। तो वो टाइम जो बच गया, टाइम जो मिल गया है, वो एक कुछ तो ये पॉजिटिव हुआ है जो पहले नहीं हो पा रहा था। लोग अपने अपने पे टाइम लगा सकते हैं। जैसे अब काफ़ी लोग रिडिस्कवर भी कर रहे हैं इस टाइम पे कि नई चीज़ भी करने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे मैं योगा क्लासेस ज्वाइन किया, मैंने आज तक लाइफ में योगा नहीं किया, लेकिन छः हफ्ते से मैं कर रहा हूँ, मैंने चेंज भी देखा है। तभी हमारे VMC में जो बच्चे पढ़ते हैं तो उनकी योगा क्लास होती है, हफ्ते में चार दिन योगा क्लास होती है और उनको बहुत आ, आ, बहुत एडवांटेज हो रहा है उससे। तो जैसे मेरा एक फ्रेंड है, वो उसको बड़ा था कि मैं though he went to IIT but he wanted to go into sciences and he wants to do astronomy पढ़ना चाह रहा था। अब वो कभी आज तक मौका नहीं मिला उसको, अब वो ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करके कर रहा है। टाइम है उसके पास तो एस्ट्रोनॉमी ज्वाइन करके अपनी अपने इस तरह के शौक जैसे पहले टाइम नहीं मिल रहा था तो वो लोग कर रहे हैं। कोई अपने घर में कुछ कंस्ट्रक्शन करनी है तो खुद ही सीख के कर रहे हैं लोग। लोग कुकिंग, डिफरेंट टाइप की कुकिंग सीख रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो पहले पॉसिबल नहीं था वो अब यहाँ पे थोड़ा पॉसिबल होने लग गया है, बिकॉज लोगों के पास टाइम थोड़ा ज़्यादा हो गया है। तो ये चीज़ें हमें अच्छी चीज़ भी हुई हैं कुछ चीज़ें। जैसे अब न्यू वेज ऑफ लर्निंग आ गया है। अभी अभी क्या था पहले कि हमें हम क्लास में जाते थे school की क्लासेस में और फिर कोचिंग में जाते थे तो वहाँ पे टीचर से पढ़ते थे। अब लेकिन अब एक ये भी आ गया है कि यार तुम्हें हाइब्रिड टाइप ऑफ लर्निंग भी आ गई है। अभी फिजिकल नहीं है, जब फिजिकल लोगों को समझ आ रहा है, जब फिजिकल सेंटर्स खुलेंगे तो कुछ पार्ट हम घर पे भी बैठ के पढ़ सकते हैं, उसके ट्रैवल करने की ज़रूरत क्या है। ठीक है, वो ज़रूरी है फिजिकल सेंटर जाना, टीचर पढ़ा रहा है वहाँ, उससे कनेक्शन बनाना जिसको ज़रूरत है वो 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 भी। लेकिन काफ़ी चीज़ आप ऑनलाइन टीचर के साथ हम लाइव सेशन में आके भी पढ़ सकते हैं। वो थोड़ा फ़र्क है मान रहा हूँ, लेकिन उतना फ़र्क भी नहीं है, उतना फ़र्क भी नहीं है। चीज़ें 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 चेंज हो रही हैं, you know चीज़ें को अलग तरीके से लर्निंग के नए तरीके आ रहे हैं जो पहले नहीं थे। जैसे कई बार मैं अपनी क्लास में जो पढ़ाता हूँ उसका समरी या नोट्स बना लिया, जो पहले मतलब तुम बच्चों से मतलब you know अभी तुम ऑनलाइन होने की वजह से सबके पास फ़ोन्स हैं, फ़ोन से बच्चे कर पा रहे हैं चीज़ों को, जो पहले I am sure कि बहुत लोगों ने नए फ़ोन भी लिए होंगे, पेरेंट्स ने दिलाए होंगे कि क्लास, तो वो फ़ोन आने से, टेक्नोलॉजी आने से वो कई प्लस पॉइंट भी, नेगेटिव भी है उनका कि लोग टाइम वेस्ट कर रहे हैं, you know internet पे उल्टा सीधा मटेरियल देख रहे हैं, उल्टे सीधे वेबसाइट पे जा रहे हैं, गेमिंग का नया वो नेगेटिव भी है, वो मुझे पहले मेंशन करना चाहिए था कि नेगेटिव में ये भी ऐड करना चाहिए था कि नेगेटिव मसाला गेमिंग में लग गए हैं बच्चे, जो कि बहुत गलत बात है। गेमिंग करना जब कॉलेज चले जाओगे, लेकिन अभी गेमिंग नहीं करनी है, अभी फोकस करना है अपने पढ़ाई पे, अरे अपनी पढ़ाई पे फोकस करना है, क्योंकि डिस्ट्रैक्ट होना बहुत ईजी हो गया है इस टाइम पे। तो जैसे अब हम आगे बात करते हैं कि अब स्टूडेंट को इस Covid time में अपना किस क्या-क्या चीज़ों पे ध्यान रखना चाहिए, कि उसकी बेस्ट अप्रोच, बेस्ट स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए कि वो लॉस्ट ना हो जाए Covid time में, कि उसका ध्यान फोकस हट ना जाए, या जो भी कर रहा है उसमें मैक्सिमाइज कैसे करे, उसका मैक्सिमम एडवांटेज कैसे लगे। तो मैं इन चीज़ों में ब्रीफली बात करूंगा, मैं पाँच छः चीज़ें यहाँ प्रेजेंट कर रहा हूँ, ब्रीफली इन चीज़ों में बात करूंगा। हालांकि अपने आप में पूरे पूरे टॉपिक है, तो हो सकता है कि और इस तरह की वीडियो, स्ट्रेटजी वीडियोज़ में वो मैं चीज़ें कवर कर लूँ। अभी मैं ब्रीफली बात करूँगा इन चीज़ों पे कि आप जो भी मोड ऑफ लर्निंग कर रहे हैं, वो आप लाइव क्लास अटेंड कर रहे हैं, आप वो ऑनलाइन से पढ़ रहे हैं, या आप you know डिजिटल बुक से पढ़ रहे हैं, तो उसको एनहेंस कैसे करना है, उससे एडवांटेज कैसे लेना है, उसकी मैं ब्रीफली बात करूँगा। फिर हमारी जो सोशल नीड्स हैं, जो बताया बहुत ज़रूरी है एक वो माइंड साउंड वो रहने के लिए कि आपने वो जो इंसान, you know man is a social animal, जो आप बुक्स में ही पढ़ा होगा बचपन में आपने, तो वो एक चाहिए होता है, वो आप क्या क्या कर सकते हैं उसके लिए, लेकिन करना ज़रूरी है ये बात। फिर मैनेजिंग school स्टडीज़, बहुत बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं, अभी तो school नहीं चल रहे हैं, जब school ऑन थे तो मैं मतलब बच्चे मैनेज नहीं कर पाते हैं, मैं school की पढ़ाई करूँ, school का होमवर्क करूँ, कोचिंग की क्लास अटेंड करूँ, कोचिंग का होमवर्क करूँ, मैं मैं बैलेंस कैसे बनाऊँ, मतलब ये बड़ी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है ये। फिर एक प्लान फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। जब भी मल्टीपल एक्टिविटीज़ लाइफ में चलती हैं तो अगर आप प्लान लेके चलेंगे तो आपका आउटपुट मैक्सिमम होगा। अगर विदाउट प्लान चलेंगे तो हमेशा सोचते रहेंगे कब क्या करूं, कुछ आउटपुट नहीं आएगा। तो प्लान होना चाहिए। फिर एक बैकलॉग, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि क्योंकि इतना ज़्यादा सिलेबस आता है, दुनिया का इकलौता एग्जाम है जो दो साल का सिलेबस आता है, तो ह्यूमन टेंडेंसी है, ह्यूमन माइंड है इतना, अगर आप आगे बढ़ते जाएंगे तो पीछे भूलते जाएंगे, तो नेचुरल है, होगा ही ह्यूमन माइंड के साथ कि आपने आज कुछ टॉपिक पढ़ा है जो छः महीने पहले पढ़ा था, वो तो वो तो भूलेगा ही, तो वो उसको रिवाइज भी साथ में करते चलना है और वो बैकलॉग बन जाता है। बड़ा कॉमन वर्ड है, आप आप भी लेते होंगे कई बार, ये मेरा बैकलॉग है, मैं कैसे कवर करूँ, तो उसका भी ब्रीफली बात करेंगे, लंबी बात तो नहीं कर पाएंगे इस वीडियो में। फिर फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ बहुत ज़रूरी है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, पढ़ाई से भी ज़्यादा ज़रूरी है। कॉलेज में कौन से कॉलेज में पढ़ रहे हो उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका फिजिकल और मेंटल हेल्थ साउंड रहनी चाहिए। तो तो पहले देखें कि अब अगर आप Live classes के थ्रू कोचिंग कर रहे हैं, तो जहाँ से भी कोचिंग ले रहे हैं, आप VMC से ले रहे हैं तो आप क्लासेस पता ही है आपको लाइव कैसे चलती हैं, तो या फिर ऑनलाइन है, आपको वीडियो ट्यूटोरियल मिला हुआ है और वहाँ से पढ़ के आप सीख रहे हैं, तो उनका एडवांटेज लेने के लिए कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। मैं तो अपने हर स्टूडेंट को बताता हूँ ये बात कि कैसे एडवांटेज ले सकते हैं। देखो, एक तो फुल कंसंट्रेशन। अब मतलब जनरली क्या होता है कि हम अभी फिजिकल क्लास में जाते हैं तो बचपन से हमारी ट्यूनिंग है, नेचुरली हमारा कंसंट्रेशन बन जाती है, क्योंकि बचपन से पता ही है टीचर आई है क्लास में पढ़ाने, या टीचर आया क्लास में पढ़ाने, या कोचिंग के सर आए हैं, you know coaching के सर मैडम आए हैं, जो भी आप उनको एड्रेस करते हैं, तो वो उस टाइम पढ़ाई शुरू हो गई, कंसंट्रेशन पूरी लानी है। लेकिन अगर हम कोई टीवी देखते हैं या कोई मूवी देख रहे हैं या कोई सीरीज़ देख रहे हैं, सीरियल देख रहे हैं, कोई न्यूज़ देख रहे हैं, तो नेचुरल होता है कि हमारी थोड़ी कंसंट्रेशन वीक रहती है कि एक एक चीज़ को समझ के आगे बढ़ना इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, राइट। तो अनलेस कि बहुत ही कोई ग्रिपिंग और इंटरेस्टिंग मूवी चल रही है, अदरवाइज तो you know बीच में कई बार हम कुछ खाने पीने भी निकल जाते हैं, फिर आके कंटिन्यू कर लेते हैं, तो ऐसा कोई इतना हाई लेवल ऑफ कंसंट्रेशन नहीं आता है। वो नेचुरल होता है कि अगर हम कोई ऑनलाइन से लर्निंग कर रहे हैं तो हमारी कंसंट्रेशन लेवल वीक रहेगा ही, हमारी आदत है, सालों की आदत है ये। अचानक हमें बोला जा रहा है स्टूडेंट को कि यार तुम ज़्यादा कंसंट्रेशन से बैठ के स्क्रीन पे जो चीज़ें आ रही हैं पढ़ो, बड़ा मुश्किल है चेंज होना। हो जाएगा बिहेवियर चेंज हो जाएगा अगर टाइम चलता रहा ऐसे लॉकडाउन तो काफ़ी लोगों का चेंज हो भी रहा है, लेकिन बहुत मुश्किल है। तो कोशिश करनी है, वही मैं कह रहा हूँ, कोशिश करने के लिए अपने आप को मैसेजिंग देनी है जब भी क्लास शुरू हो से यार मेरे को बहुत ध्यान से सुनना है, कंसंट्रेशन सुनना है। नहीं सुनेंगे बाद में दुगना टाइम लगाना पड़ेगा, सारा वीडियो देखना पड़ता है दोबारा। अगर लाइव क्लास में बैठ रहे हैं या जब वीडियो देख रहे हैं तो उस टाइम नहीं सुनोगे तो वीडियो दोबारा देखना पड़ेगा या लाइव क्लास का वीडियो देखना पड़ेगा, फिर ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और वो उतना तो टाइम मिलता ही नहीं, फिर बैकलॉग और बनता रहेगा। तो उसी टाइम में पूरी कंसंट्रेशन से आपने सुनना है और साथ में नोट्स बनाने, make notes while sitting in the class. तो क्या होता है कि ना ऑनलाइन में से मैं पढ़ाता हूँ और बोर्ड पे लिखते हो तो बोर्ड पे और नेचुरली आपको लिखना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। चौक से अगर आप टीचर जो पढ़ाते हैं, हम हम लोग पेन से पढ़ाते हैं, जो you know white board type जो होता है, पेन जो होता है, तो not the chalk but the pen जो बोर्ड पे चलता है, तो उससे हम जब, तो वो नेचुरली इतना लिखना मतलब इजी नहीं होता उसके ऊपर कंपैरेटिवली जो अपने स्क्रीन पे लिख रहे हो। अब हम कैसे पढ़ा रहा हूँ, जैसे मैं पढ़ाता हूँ, हम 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 लोग टीचर कैसे पढ़ा रहे हैं, हमारा टैबलेट है उसके ऊपर स्क्रीन पे लिखते हैं, या किसी के पास आईपैड है वो स्क्रीन पे लिखता है, उस पर पेन बड़ा स्मूथ और जल्दी चलता है। तो बड़ा धीरे धीरे पढ़ाना थोड़ा डिफिकल्ट है उस केस में, राइट। थोड़ा सा स्पीड आई जाती है, बच्चे कई बार सारा एक एक चीज़ नोट नहीं कर पाते हैं, और बच्चों को भी सुनने पे फोकस करना करना है, कंसंट्रेट करना है, और साथ में कंप्यूटर के साथ बैठ के लिखना है, आदत नहीं है। हमेशा तो क्लास में सुन के लिखते आए थे, अब कंप्यूटर पे स्क्रीन पे चल रहा है या फ़ोन है आपके पास, फ़ोन में देख रहे हो और फ़ोन में देख के ऐसे आप लिख रहे हो, तो पहले तो फ़ोन हाथ में पकड़ के पढ़ाई नहीं करनी है और पढ़ाई बेड पे बैठ के भी नहीं करनी है, ये ध्यान रखना है। जो करना है आपने, फ़ोन भी है तो उसको कहीं तरह फिक्स कर दो, लगा दो ऐसे किताबों के बीच में, ऐसे कुछ सपोर्ट दे के पीछे कोई ऑब्जेक्ट रख दो उसके, टिका दो उसके ऊपर, और फिर आपने फ़ोन पे वीडियो देखनी है। अगर आपके पास लैपटॉप है या डेस्कटॉप है फिर तो ये प्रॉब्लम नहीं है, राइट। लेकिन अगर फ़ोन है तो ध्यान रखना है आपने कि फ़ोन को हाथ में पकड़ के नहीं देखना है, और पढ़ाई बेड पे बिल्कुल नहीं करनी है। बेड पे बैठ के ऐसे मतलब पैर पे पैर रख के, कई पेरेंट्स टेक्स्ट करते हैं जी आप आप बच्चों को क्या इनकरेज कर रहे हो कि आप बेड पे, मैंने कहा, हम क्यों इनकरेज करेंगे, हम तो ये बोल रहे हैं भाई टेबल चेयर पे पढ़ो, ज़मीन में बैठ के पढ़ लो, लेकिन कमर सीधी करके ऐसे पढ़ाई होती है, जैसे मैं कमर सीधी करके अभी बोल रहा हूँ, ये थोड़ा ना है कि लेट के आराम से पढ़ाई हो रही है, वो तो फिर मौज मस्ती हो रही है, वो तो आप कोई कोई गेम खेल रहे हो या कोई मूवी देख रहे हो या मतलब कोई कोई न्यूज़ देख रहे हो, वो कर सकते हो, पढ़ाई कैसे होगी वो? कहाँ तुम क्लासरूम में बैठ के ऐसे बच्चों बाकी बच्चों के साथ बैठते थे, कुछ तो यार मतलब फ़र्क होगा, कुछ तो कुछ तो बिल्कुल बेड पे आ जाओगे, उसके बाद बेड पे पढ़ाई करने लगोगे। नहीं, आपने टेबल चेयर पे पढ़ाई करनी है, नोट्स बनाने हैं। अगर आप नोट्स पूरे नहीं भी बना पाए, जैसे हम लोग नोट्स फाइल शेयर कर देते हैं जो टीचर नोट्स बनाता है, अगर आप नहीं भी नोट्स बना पाए, अगर आप थोड़ा, कुछ बच्चे कहते हैं आपने नोट्स फाइल मिलने वाली है बाद में टीचर की, तो मैं एक भी नोट्स क्यों बनाऊं, मैं तो फिर अपना सुनने में ध्यान लगाता हूं और मैं बाद में नोट्स टीचर के यूज़ कर लूँगा। वो नहीं करना है, क्योंकि जब आप, अगर आप पूरा भी कॉपी नहीं कर पा रहे टीचर का, हाफ कर पा रहे हैं, ट्वेंटी परसेंट कर पा रहे हैं, लेकिन जब आप साथ में सुन के लिखने की कोशिश करते हैं तो आपकी कंसंट्रेशन मेंटेन रहती है। आप समझना, कंसंट्रेशन मेंटेन रहती है। अगर द मोमेंट अगर आप सिर्फ सुनते रहेंगे, सिर्फ सुन रहे हैं, वन वे चल रहा है, आप सुन रहे हैं कहानी, आप लिख नहीं रहे हैं, आपका एक्शन बंद हो गया, एक्शन बंद हो गया तो आपका डे ड्रीमिंग से माइंड लॉस हो जाएगा, क्लास से कहीं आप और चले जाओगे। माइंड बहुत जल्दी स्विचिंग करता है, बहुत ज़्यादा थॉट्स आते हैं माइंड में, तो माइंड कहीं न किसी न किसी और इवेंट पे चला जाएगा। जरा सा माइंड किसी और इवेंट पे गया, वापस आओगे आपको समझ आना बंद हो जाएगा, क्योंकि वो बीच का पार्ट मिस हो गया। सारी पढ़ाई कनेक्टेड है, पूरा पूरा मतलब क्लास कनेक्टेड रहती है। तो ध्यान रखना, अगर आप नोट्स लिखते रहते हो साथ में सुनते सुनते टीचर के, तो अभी कंसंट्रेशन वहीं रहती है, लॉस्ट होना बहुत डिफिकल्ट है। तो नोट्स बनाने में बेशक किसी काम के नोट्स भी ना हो, बाद में आप टीचर के सारे नोट्स फॉलो करो, लेकिन बनाने ज़रूरी है, कंसंट्रेशन हमारी टीचर साहब रूम में रहती है। फिर हमें बाद में रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। क्लास अटेंड करना है, अगर उसको रिवाइज़ नहीं करेंगे क्लास की चीज़ों को तो सारा वेस्ट हो जाएगा सीखा हुआ। मैं कहता हूँ कि यार दो या तीन तीन बार रिवाइज़ करो, सारे एक iit एडवांस का एग्ज़ाम छोड़ दें, बाकी जो भी एग्ज़ाम लोगे आप सारे फंडामेंटल क्वेश्चन आते हैं, और वो फंडामेंटल क्वेश्चन कोई बहुत ज़्यादा नंबर क्वांटिटी के से नहीं आएगा, वो क्वालिटी से। जो पढ़ना है अच्छी तरह पढ़ना है। क्लास अटेंड करिए, समझ आ गया, उसको रिवाइज करना है, so that it becomes your knowledge. अभी तक, अभी तक आपने सुन के समझा तो आपकी नॉलेज नहीं थी, वो तो टीचर की नॉलेज थी और टीचर ने आपको बता दिया, लेकिन अपनी नॉलेज नहीं बनाएंगे तो परफॉर्म कैसे करेंगे उस चीज़ पे। और वो तभी आता है जब बार बार रिवाइज करते हो आप चीज़ों को, दो या तीन बार तो रिवाइज करना ही करना है। और साथ में जो नोट्स कॉपी नहीं कर पाए थे वो भी तो टीचर के नोट्स देख के उनको अपने अपने नोट्स तो बनाओगे ना, समरी तो बनाओगे ही, क्वेश्चन जो उनको सॉल्व करके देखोगे, तो वो बच्चे कई काम नहीं कर रहे हैं। क्लास में आ रहे हैं, अटेंडेंस हो रही है, समझ भी आ गया, सोच रहे हैं काम खत्म हो गया, नहीं, उसके लिए रिवाइज करना पड़ता है, राइट। उसके लिए बाद में रिवाइज भी करना पड़ेगा। फिर प्रैक्टिस एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग वो भी करनी है आपने, जो मतलब खाली थ्योरी पढ़ के या टीचर का सारा समझ के या क्लास के क्वेश्चंस करके नहीं होगा, थोड़े लेवल की प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि finally exam subject sorry finally exam objective है और प्रॉब्लम मैथमेटिकल है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, मतलब Physics भी है तो क्वेश्चंस न्यूमेरिकल बेस्ड है, Chemistry में भी न्यूमेरिकल है, पूरे पार्ट में नहीं होंगे तो काफ़ी पार्ट में न्यूमेरिकल है। तो जब तक क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, खाली थ्योरी है, तो मैथ में Physics में हंड्रेड परसेंट और Chemistry में पार्टली वो आपको नहीं कर पाएंगे क्वेश्चंस। प्रैक्टिस करनी ज़रूरी होती है। और साथ में देखो, ये मैं भी, हम भी, हमारे यहाँ VMC में भी ऐसा होता है कि क्विज़ हमारे हर वीकली क्विज़ होती है कि आप नहीं भी VMC के स्टूडेंट हैं तभी पार्टिसिपेट कर सकते हो उसके अंदर, वो ओपन होती है। और टेस्ट है, हम, हम लोग अवॉइड करना चाहते हैं, हम स्टूडेंट अवॉइड करना चाहता है क्योंकि क्विज़ मतलब एक सेल्फ टेस्टिंग करना एक वो अननेसेसरी एड ऑन स्ट्रेस हो जाता है। लाइफ में वैसे ही इतना स्ट्रेस है, साला क्विज दे के नंबर नहीं आए तो एक मुसीबत और हो जाएगी, एक स्ट्रेस और बढ़ जाएगा। तो बच्चे स्टूडेंट अवॉइड करते हैं क्विज।
और इसलिए भी अवॉइड करते हैं कि चीज़ें रिवाइज नहीं होती हैं। उनको कहता है यार Revision करके मैं दूंगा तो अच्छी तरह दूंगा, और रिवाइज़ करने का मुझे टाइम नहीं मिला तो छोड़ देता ही नहीं मैं टेस्ट और क्विज। ये नहीं करना है, क्योंकि समझो आप कि फाइनली तो आपने test, exam number, rank, college कब मिलेगा, जब बैठ के टेस्ट देंगे, फाइनली तो टेस्ट ही देना है आपने। तो पहले जितना अवॉइड करोगे उतना फियर बढ़ेगा, उतनी हैबिट बढ़ेगी अवॉइड करने की, और बाद में जब दोगे विद लैक ऑफ प्रैक्टिस तो नहीं, नहीं मतलब उससे काम नहीं होगा। और समझो बात को कि मैथ, Physics, Chemistry के अलावा टेम्परामेंट, एग्जाम टेम्परामेंट भी है। मैं तो कहता हूँ अपनी क्लास में फोर्थ सब्जेक्ट है, फोर्थ को भूल मत जाना, तीन, पहले तीन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो एग्जाम, एग्जामिनेशन हॉल टेम्परामेंट, जिसमें जब क्वेश्चन करते हैं वो दिमाग से सोचना, आइडिया लाना कम टाइम के अंदर। देखो ना वो सिचुएशन घर पे पढ़ाई करते टाइम नहीं आती, तो टेस्ट में आती है कि ये टाइम है, टाइम क्लॉक टिक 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 कर रही है, ये क्वेश्चंस कर रहे हैं, और उस अंडर दोस्त क्राइसिस आपको चीज़ों को सोचना है। तो जैसे मैच स्पोर्ट्स में देखो, जैसे मैच होता है, मैच खेलना और एक प्रैक्टिस करना कितना फ़र्क है। मैच खेलते हैं तो टाइम बाउंड मैच चल रहा है अभी, मतलब यू नो अपने मैच खत्म हो जाएगा, बीच में स्कोर हार रहे हैं तो आपको कवर अप करना है, जीत रहे हैं तो मेंटेन करना है। वो सब जो मैच के टाइम जो यू नो, अ, जो स्ट्रेस लेवल है, एंग्जाइटी है या मोटिवेशन है जो चल रहा है, जो ब्रेन की कंडीशन, जो ब्रेन का जो कंडीशनिंग है, जो वो, वो एक्सपोजर तो मैच खेल के ही आएगा ना। जो स्टेट ऑफ माइंड बिल्ड होता है मैच के टाइम, एक्चुअल मैच चल रहा होता है, वो प्रैक्टिस के टाइम नहीं होता वैसा स्टेट ऑफ माइंड। तो जितना आप एक तरह का समझो irrespective of how much you are scoring, अच्छा है अगर नंबर नहीं आएंगे तो पता चल जाएगा ये चीज़ें रिवाइज करनी है, ये चीज़ें मैंने छोड़ी हुई हैं, तो अवॉइड नहीं करना है आपने। आगे बढ़ते हैं, और अगर वीडियो आपको लग रहा है कि आप इस वीडियो से कुछ सीख रहे हैं और कुछ फ़ायदा हो रहा है तो please don't forget to like, you know, like and comment and share. That's, that's very important for you know us to be motivated and create more of such videos. So अब फुलफिलिंग सोशल नीड्स इज इंपॉर्टेंट, ये समझना है वो कैसे करनी है, हर एक का अपना तरीका होगा, लेकिन थोड़ा ये नहीं कि टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट करना है, थोड़ा एक वो होना चाहिए कि सोशल नीड्स को कैसे फुलफिल करना है। उसमें मैं कहूँगा पार्टली एंटरटेनमेंट भी मैं जोड़ूंगा, थोड़ा एंटरटेनमेंट होना चाहिए, क्योंकि फटीग, जो मेंटल फटीग होती है उसको वेंट आउट करना होता है हमें। वो कई बार सोशल नीड्स, सोशल नीड्स पूरी करते हैं उससे पूरा हो जाता है, नहीं तो हमें थोड़ा सा मेक श्योर करना है कहीं से एंटरटेनमेंट वाला पार्ट भी हमारा फुलफिल हो जाए। तो जैसे आप कोई फ्रेंड्स हैं तो उनसे बात करते रहो, कई बार बात करने का मन नहीं करता, लेकिन अगर I don't know what level of friends you have, अगर कई बार नहीं भी बात करो लोगों से बहुत दिन, तो वो भी, वो भी बात नहीं करते, तो वो एक वो गैप आ जाता है और फिर वो फ्रेंडशिप थोड़ा सा मतलब डिफिकल्ट बन जाती है। तो थोड़ा टाइम निकाल के, इतना पागलपन नहीं करना है कि पढ़ाई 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 है, मेरा टाइम वेस्ट होता है, कंट्रोल कर लो उसको, ज़्यादा बात मत करो, but keep, keep in touch with your friends. Parents से, अगर फ्रेंड्स से नहीं आ रहा ऑप्शन, मान लो कि फ्रेंड्स अभी ज़्यादा टाइम नहीं लगा रहे हैं, अच्छे फ्रेंड्स नहीं भी हैं आपके पास, अब मतलब ऐसा नहीं है इसे आप शेयर कर सकते हो, तो फैमिली में देख लो कोई, मतलब brother sister mom dad you know relatives, जिससे आपकी थोड़ी बनती हो, तो कोशिश करके आपने कुछ मतलब हफ्ते का एक आधी घंटा इन चीज़ पे ज़रूर डेफिनेटली लगाना है। मेक श्योर कि कनेक्शन बहुत ज़रूरी है, माइंड के लिए बहुत ज़रूरी है। माइंड ही माइंड भी ख़राब, दिमाग ख़राब हो रहा है बैठ बैठ के घर पे सबका। तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि कहीं कहीं ना कहीं सोशल एंगल आपका होना चाहिए। नहीं तो कोई अगर मान लो लगता है आपको, बहुत स्टूडेंट्स हैं होते हैं जिनको लगता है फ़ोन में बात करना उनको इतना मज़ा नहीं आता, तो वो ज़रूरी नहीं है कि फ़ोन में बात करने से आपका सोशल कनेक्शन आएगा। आप थोड़ा व्हाट्सएप मैसेजिंग, चैट, कोई शेयरिंग, कोई टॉपिक नहीं बात करनी तो कोई आर्टिकल किसी ने शेयर करा, आपने भी कुछ शेयर कर दिया, कोई न्यूज़ शेयर कर ली, तो एक कनेक्शन जो है ना वो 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 एक बना रहेगा। बेशक वो व्हाट्सएप के थ्रू हो या कोई भी आप मतलब मैसेजेस के थ्रू हो, कहीं ना कहीं वो उसको मेंटेन करके रखना है आपने। एंड then अगर कई बार मान लो पहले तीन नहीं हो पा रहे हैं, फ्रेंड्स नहीं आपके पास अच्छे हैं, पेरेंट्स के साथ मतलब बात करना मतलब वो पढ़ाई पूछने लग जाएंगे और मतलब और स्ट्रेस बढ़ेगा, व्हाट्सएप में भी समझ नहीं आ रहा किससे बात करें, तो कोई आपका इंटरेस्ट होगा, राइट, उसको थोड़ा सा फॉलो करना शुरू कर दो। बट वो गेमिंग नहीं होना चाहिए, गेमिंग बर्बाद कर रहा है स्टूडेंट्स को, गेमिंग एडिक्शन है, जो एडिक्शन वाली चीज़ें नहीं है। कोई इंटरेस्ट से गाना सुनना हो गया, कुछ लिखने का शौक है आपको, पोइट्री लिखने का शौक है, या या कोई मतलब इवन कोई you know कोई आपका मतलब कोई टीवी देखने का शौक है, तो थोड़ा थोड़ा टीवी देखते रहेंगे, ऐसे कोई एडिक्शन नहीं होती है। तो कोई ऐसा इंटरेस्ट जो आप मतलब फॉलो कर सकते हो, उनको बुराई नहीं है। कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक पे आपको वीडियोस देखने का शौक है, वो देख सकते हो आप। तो वो आप मतलब इंटरेस्ट रखने से कनेक्शन बना रहता है। कई बार जो कॉमन इंटरेस्ट के हो सकता है कॉमन इंटरेस्ट वाला कोई मिल जाए आपको, वो मिलेगा तो उससे कुछ ना कुछ कनेक्शन बन जाएगा। और कई बार क्या होता है कि कि कई बार नहीं भी दो इतना, ये भी एक सोशल एंगल है। जैसे आप क्लास अटेंड करते हैं, मान लो कोचिंग में क्लास अटेंड कर रहे हैं, तो कोचिंग में बहुत लोग नहीं भी जानते, लेकिन एक क्लास में बैठे हैं, ऐसे और बच्चे बैठे हैं, मिलके हंस रहे हैं, बात कर रहे हैं, you know share कर रहे हैं, बेशक वन ऑन वन शेयर भी नहीं कर रहे, टीचर वन टू मैन ही है, टीचर पढ़ा रहा, उससे भी एक सोसाइटी, अब सोशल गैदरिंग में आना भी एक सोशलाइजिंग होती है। Something is better than nothing, वही आप कर लो, राइट। सो अब मैनेजिंग school स्टडीज़ की बात करते हैं। मैनेजिंग school स्टडीज़ में देखो, एक तो ये बड़ा मतलब आ, क्या करें, मतलब ये जो स्पेशली जो जहाँ पे मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में जहाँ पता है कि school की अटेंडेंस इंपॉर्टेंट होती है, school वाले आजकल काफ़ी प्रेशराइज भी कर रहे हैं बच्चों को क्लास में आने के लिए। उनको ही पता है कि यार school कैसे चलाएंगे, तो school तो बिल्कुल ही बंद है, कोचिंग तब भी बच्चे सीख रहे हैं, तो उनको भी school चलाना है, school चलाना है तो उनको भी पेरेंट्स प्रिंसिपल वगैरह ने बोला होगा यार तुम बच्चों को बुलाओ, ये ना हो कि बच्चों को school ना जाने की आदत पड़ जाए। मतलब पूरा ये जो हमारा जो पूरा स्ट्रक्चर है, सोशल स्ट्रक्चर है, बच्चा school जाता है, इतने साल लगाता है, पढ़ता है, उस पर थ्रेट आने लग गया अब, तो वो भी प्रेशर डाल रहे हैं school में कि यार तुम पढ़ाई करो। तो ये जहाँ पे जिसका बन सकता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है school वाले तो मतलब ठीक है आपको ही फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन जहाँ पे भी कन्वीनियंस है, पाँच दिन क्लास में ना बैठने की, जूम पे क्लासेस हो रही हैं, गूगल पे हो रही हैं, आपकी माइक्रोसॉफ्ट वाले सॉफ्टवेयर पे हो रही हैं, कहीं भी इस क्लासेस हो रही हैं, तो ऑप्शन अगर है आपकी, एक्सक्यूज़ है आपके पास, तो कोशिश करके मैं कहूँगा कि मतलब हफ्ते में तीन चार दिन से ज़्यादा मत करो। अगर आप वैसे सिटी में या school में पढ़ते हैं जिसमें अटेंडेंस ज़ीरो भी चलेगी तो कोई बुराई नहीं है, राइट। हाँ, अगर वहाँ जाके आपको सोशल एंगल थोड़ा मिलता है, यार दोस्तों से चैट वैट कर लिया अपने school के फ्रेंड्स हैं तो जाओ, मैं कह रहा हूँ बुराई नहीं है। लेकिन अगर जहाँ पे कंपलसरी है वहाँ भी तीन चार दिन से ऊपर मत करो। मैं अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन सिस्टम मेरा गलती नहीं है, सिस्टम बनाया हुआ ऐसे है। school की जो पढ़ाई करते हो उस तरह का एग्जाम का पैटर्न नहीं है एंट्रेंस एग्जाम का। और school में मार्क्स लेके साला का करियर नहीं बनता, कहीं पे एडमिशन नहीं मिलेगा आपको कॉलेज के अंदर ढंग का जो आप करना चाहते हो इंजीनियरिंग कॉलेज में, तो वो तो बनता है अपने एंट्रेंस एग्जाम देके। और एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस तो मान लिया सेम है, लेकिन पैटर्न ही इतना डिफरेंट है, इतना अलग लेवल का काम करना पड़ता है उसके लिए। तो वो अब कहीं से अगर तो करने का करियर पर फोकस करना है तो कहीं तो टाइम निकालना पड़ेगा ना school एजुकेशन से। अटेंड विद फुल कंसंट्रेशन, पता है क्लास अटेंड करनी पड़ रही है, पेरेंट्स ने बिठा दिया है, टीचर ने डंडा मारा हुआ है, तो कम से कम वो तो टाइम मत वेस्ट करो भाइयों, वो तो कंसंट्रेशन से सुन लो, उन तो बाद में जाके उस पर टाइम लगाना पड़ेगा। कोशिश करके वहीं पे इतनी कंसंट्रेशन से करो कि वहीं पे कुछ हो, होमवर्क वहीं पे निपटाने की कोशिश करो, वहीं होमवर्क निपट जाए कुछ कुछ। तो वो ध्यान, वो बच्चे बहुत गलती कर रहे हैं कि क्लास अटेंड करनी पड़ी अटेंडेंस के लिए, लेकिन वहाँ ध्यान से सुनते नहीं टीचर की, वो टाइम भी वेस्ट हो गया, डबल टाइम वेस्ट हो गया। या तो उस पर तुम अटेंडेंस लगा के बैठ रहे हो, अपनी कोचिंग के होमवर्क कर रहे हो, वो तभी ठीक है, लेकिन आप बैठे भी हैं, सुन भी रहे हैं, ध्यान कहीं हो गया, वहाँ लॉस्ट हैं, तो वो तो फिर आपका फ्री टाइम में जाना चाहिए, वो तो फिर आप पढ़ाई कहाँ कर रहे हैं फिर। और कई कुछ एक एक्सपेरिमेंट ये भी करके देख सकते हो, मैं कई बार सजेस्ट किया स्टूडेंट्स को, उनको इफेक्टिव रहता है। जैसे मान लो कोई टॉपिक की क्लास है, मैं मैथ का एग्जांपल लूँ, मैथ की आपकी, चलो कोई मैं आ, मतलब से कॉम्प्लेक्स नंबर की क्लास है, आजकल कॉम्प्लेक्स मैं पढ़ा रहा हूँ मैं इलेवंथ के स्टूडेंट्स को, तो उसमें कई बार ये भी बुराई नहीं होती इसमें कि क्लास में कई बार इंटरेस्ट बना रहे, बैठना है, टीचर बोल रही है सुनना है, होमवर्क करना है, you know, तो पहले थोड़ा पढ़ लो। बात वही है, टीचर पढ़ाएगी बाद में रिवाइज करना पड़ेगा, टाइम तभी लगेगा। तो कुछ टाइम अगर एक घंटे की क्लास है उसका दस पंद्रह मिनट पढ़ लोगे तो उससे क्या होता है, वो कनेक्शन, जैसे क्वाड्रेटिक की बात कर लेते हैं, काफ़ी लोगों ने सबने ट्वेल्थ के उन्होंने पढ़ा ही होगा, इलेवंथ के बच्चों ने ही पढ़ लिया होगा। क्वाड्रेटिक की क्लास है तो क्वाड्रेटिक की क्वेश्चन के चार पांच पेज जो अपने नोट्स हैं या एन सी ई आर टी है, जो भी बुक है, थोड़ा पढ़ लो। इट डजेंट मैटर है कि आपको सारा समझ नहीं आया, थोड़ा पहले टाइम लगाने से जब आप क्लास में जाते हैं, टीचर बोल रही है, फटाफट माइंड कैच कर पाता है, कंसंट्रेशन अच्छी हो जाती है, क्लास में इंटरेस्ट बन जाता है। तो ये फॉर्मूला काम आता है इंटरेस्ट बनने के लिए। पर बैठना तो है, फिर कम से इंटरेस्ट हो तो बैठें, और वो होमवर्क बाद में कम टाइम लगाना पड़ेगा, क्योंकि पहले आता था आपने ध्यान से सुना, ध्यान से सुना, सीखा, तो बाद में कम टाइम लगाना पड़ेगा। तो ये ट्राई कर सकते हो, इफेक्टिव चीज़ है। और ये चीज़ मैं बता रहा हूँ, ये बहुत स्टूडेंट्स बदमाशी करते हैं, बुरा मानना मैं बदमाशी वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, वो एक्सक्यूज़ बन जाता है उनका पढ़ाई ना करने का कोचिंग की, मतलब कोचिंग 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 मतलब मेरा उनके करियर की, करियर तो बनेगा एंट्रेंस एग्जाम से कॉलेज जाके, तो वो वो कोचिंग में सीख रहे हो आप वो सब। तो कोचिंग की पढ़ाई ना करने का, यार मेरे पास school का प्रेशर है, school का प्रेशर है, अरे है प्रेशर, चेक तो कर लो, बहुत होमवर्क है, बहुत होमवर्क है।
तो कुछ बच्चों का तो जेन्युइन प्रेशर होता है उनके पास, कुछ तो ज़बरदस्ती एक्सक्यूज़ बना देते हैं और कईयों को पता भी नहीं चलता एक्सक्यूज़ है, वो माइंड इतना चला के हमारा दिमाग वो एक्सक्यूज़ बना ही रहा होता ना पढ़ने का school है मेरा, मैनेज नहीं कर पा रहे हो तो मान रहा हूँ मैं, लेकिन इवेंचुअली वो एक्सक्यूज़ ही बन जाता है उनका। तो प्लीज़ वो मत होने देना कि एक्सक्यूज़ मत होने देना कि school आपकी you know career में, आपकी कोचिंग की पढ़ाई में हिंड्रेंस है, नहीं है ऐसा, बैलेंस हो जाएगा, बहुत कम बच्चों का होगा, एक्सक्यूज़ नहीं बनने देना आपने। आगे बढ़ते हैं, एक फॉलो जो मैं कह रहा हूँ, एक रूटीन और शेड्यूल फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, कोई प्लान फॉलो करना, रूटीन प्लान कुछ भी कह दो, क्योंकि क्या होता है ना, इतनी सारी चीज़ें, आप अभी बात हो रही है school की पढ़ाई भी करनी है, कोचिंग की क्लासेस भी अटेंड करनी है, live classes, फिर हमें कोचिंग का होमवर्क भी करना है, राइट, और फिर कोचिंग को टेस्ट ले रहा है उसकी पढ़ाई करनी है, school को भी टेस्ट है उसकी पढ़ाई करनी है, और तीन तीन सब्जेक्ट हैं, और school के हो सकता है एक दो सब्जेक्ट और भी हैं आपके, इंग्लिश हो गया या बाकी, तो इतना सब कुछ होगा तो किस टाइम पे क्या पढ़ना है, किस टाइम पे क्या करूँ, एक्सेप्ट कि आपकी school की और कोचिंग की क्लासेस का टाइम डिसाइडेड है, वो तो आपको करना ही पड़ता है, लेकिन उसके अलावा जो टाइम है ना वो यूटिलाइज ही नहीं होता ढंग से अगर आपका प्लान नहीं है तो। प्लान बनाना, मैं इस, इस वीडियो में लंबी बात नहीं करूँगा, इसमें प्लान के बारे में एक अलग से वीडियो रिकॉर्ड कर लेंगे। तो आपने एक वीकली प्लान होना चाहिए, वीकली आपको क्लास तो पता चल जाती है किस दिन school जाना है, किस दिन कोचिंग की क्लास है, कितना आपके पास टाइम है। तो पहले मैं आगे ही बोलूँ कि पहले देखो, पहले ये देख लो कि, कि कोई भी, मैं, मैंने रेंज बना दिया आठ से बारह घंटे कम टाइम ला रहा है, पढ़ाई भी लगा रहा है, आवर स्टडी आवर्स है, वो बेशक school की पढ़ाई हो रही है आपकी, या फिर school की पढ़ाई, मतलब मैं कुछ school के हिसाब से नहीं बोल रहा हूँ, मैं school का टाइम हटा के बोल रहा हूँ कि कोचिंग की क्लासेस और जो बाकी जो आप मतलब होमवर्क करते हैं, राइट। चलो school का ही मान लेते हैं इसके अंदर, school का ही मान लेते हैं, इसमें ऐसा करते हैं कि school भी मान लेते हैं, तो school और ये मान के, तो अगर जिस दिन school नहीं है उस दिन कोचिंग की तरफ टाइम आ गया। अगर आपका हाफ ऑफ द डे मैं बोलूँगा, आठ तो मैंने इसलिए बोला है कि कुछ लोग अभी जो जूनियर क्लासेस में हैं, जो भी इलेवेंथ में आए हैं या टेंथ में आए हैं, उनको टेंथ में, नाइन टेंथ में तो पढ़ने का इतना सामान नहीं है उनके पास, अगर इलेवेंथ में है तो अभी उनको आदत नहीं है ज़्यादा पढ़ने की, तो मैंने इसलिए एट लिख दिया आगे। लेकिन बारह घंटे मतलब half of the day at least, half of the at least, at least word भी लगाना चाहिए था मुझे इसमें, इसी चीज़ पे जाना चाहिए आपका। या तो school की क्लास अटेंड कर रहे हो, या कोचिंग क्लास अटेंड कर रहे हो, या अपना होमवर्क कर रहे हो, तो वो एक देख लो कि उतनी पढ़ाई होनी चाहिए, नहीं तो कोई किसी कोई टाइम टेबल कोई शेड्यूल बन ही नहीं सकता, टाइम ही नहीं है आपके पास इसके मतलब। तो बात में बता रहा था वीकली रूटीन एक फिक्स कर लो, मेरा ये मेरी क्लासेस हैं, ये मेरी school क्लासेस हैं, ये मेरे को इतना इतना पढ़ाई करनी है, ये टॉपिक है पता चल रहा है, ये क्लास होगी तो इसकी Revision भी करनी होगी, फिर ये ये तो एक plan weekly tentative weekly plan बना लिया, फिर उसको डेली रूटीन बना लो कि आज सुबह उठ के मुझे ये आज चीज़ें पूरी करनी है बेस्ड ऑन की, और क्योंकि वीक में प्रायोरिटी डिफाइन करते हैं वो डे के हिसाब से चेंज हो जाती है, तो आप डेली उसको ट्यूनिंग कर लो, ट्यूकिंग कर दो कि डेली मेरा रूटीन क्या रहेगा। और फिर रूटीन इंपॉर्टेंट है, मैंने वही कि रूटीन आपको बहुत हेल्प करेगा आउटपुट के अंदर, क्योंकि कितना क्लस्टर होता है ना उतना माइंड पजल्ड रहता है। जैसे आप अपनी टेबल पर पढ़ाई करते हैं, वो दुनिया भर का सामान फैला अगर है, जैसे मेरे को बहुत सब, मैं ज़्यादा सफाई वाला आदमी नहीं हूँ, मैं क्योस वाला हूँ, तो मैं जब भी सफाई करता हूँ मैं लगता है यार ये तो मेरे को पहले करनी चाहिए थी, इतना दिमाग मेरा क्लीन हो गया, हल्का फील कर रहा हूँ मेरे को, मैं कूड़ा भरा हुआ था अपनी टेबल के ऊपर। तो ऐसे हमारी माइंड में अगर आप, आपको, आपको क्लैरिटी नहीं है किस दिन क्या करना है, ये करूँ वो करूँ ये करूँ, उसमें इतना मेंटल स्ट्रेस आता है कि कब क्या पढ़ाई करनी है, वो, वो आपका आउटपुट तो कम आएगा आएगा अगर आप ऑर्गेनाइज नहीं है, लेकिन मेंटल स्ट्रेस भी बहुत बढ़ जाता है। तो मेंटल स्ट्रेस, क्योंकि जब आप जो इसका मतलब जब क्यों बढ़ता है, मैं एग्जाम्पल बताऊँ आपको कि क्योंकि अब मुझे पता है कि आज मुझे ये करना है, तो मुझे बाकी चीज़ें नहीं करनी है रूटीन में, कल परसों हैं तरसों हैं, वो मुझे स्ट्रेस नहीं देती हैं। अगर मेरे पास कोई प्लान ही नहीं है तो मुझे जितना मेरा सारा काम करना है, मुझे वीक का पूरा सामान, पूरा, पूरा जो काम होमवर्क है सारा स्ट्रेस देता है वो, क्योंकि मुझे मेरा क्लैरिटी नहीं है कब क्या चीज़ करनी है मुझे। तो रूटीन करने से माइंड ऑर्गेनाइज हो जाता है, आउटपुट बढ़ जाता है आपका, और मतलब एक स्ट्रेस लेवल भी कम होता है। सो, मेरा चैलेंज है मेरा ये कि जो अगर आप ये प्लान बना के देख लो, जो नहीं बना रहे, बना रहे होंगे काफ़ी बच्चे बहुत अच्छी बात कर रहे, फॉलो कर रहे हैं, एक हफ्ते करके देख लो ना आपका आउटपुट मैक्सिमाइज हुआ। चैलेंज है मेरा ये, एक हफ्ते आप प्लान बनाओ, फॉलो करो रिलीजियसली उसको, और फिर देखो आपका पिछले हफ्ते और इस हफ्ते में आउटपुट बढ़ा नहीं बढ़ा। और मेरा चैलेंज आउटपुट बढ़ेगा पक्का, राइट। फिर आगे बढ़ते हैं, जो मैनेजिंग बैकलॉग है, ये बहुत ही गंदी चीज़ है बैकलॉग, क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा है, दो साल का सिलेबस है और नाइन टेंथ का भी कुछ कुछ you know मतलब बीच में सर पे आता ही रहता है। तो एक तो पहले ये कसम खाओ, मैं कह रहा हूँ, ये कसम खाओ या मतलब डिसाइड करो जोर से कि यार कोई न्यू बैकलॉग नहीं होने देंगे, कि जब अभी जो आज क्लास हुई है, जो आज होमवर्क मिला है, उसको तो मैं रेगुलरली करूँ। कई बच्चे बैकलॉग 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 करते रहते हैं और नया बैकलॉग बनाते रहते हैं। भाई फिर फायदा क्या, बैकलॉग के पीछे रो के रहे हो तुम, तो नया बैकलॉग ही बना रहे हो, फिर पुराना खत्म होगा नया बैकलॉग आ जाएगा। तो नो न्यू बैकलॉग, ये पहले आपने फॉलो करना है। फिर मैं बहुत शॉर्ट में बता रहा हूँ यहाँ पे, make a list of the items in the backlog. है क्या जो बैकलॉग है इसको कह रहे हो आप, उसकी प्रायोरिटी डिफाइन करो पहले, कि पहले भाई सब कुछ तो नहीं बैकलॉग खत्म होगा। बच्चों को होता है कि एक कोई फॉर्मूला दे दो फटाफट हफ्ते के अंदर सारा बैकलॉग खत्म हो जाए, ऐसा कोई फॉर्मूला है ही नहीं भाई। जो महीनों कई महीनों का जो बैकलॉग है, महीने की जो आपने पढ़ाई नहीं करी थी, महीने की जो चीज़ें छो-, छोड़ी हुई थी आपने, वो एक हफ्ते में कैसे कवर हो जाएंगी? नहीं होंगी वो। तो बैकलॉग में इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप पहले प्रायोरिटी बनाओ। अब कुछ टॉपिक ऐसे हैं जितनी इंपॉर्टेंस नहीं है उनके, एग्जाम में नहीं आते हैं क्वेश्चन उनके, मतलब मैं कहूँगा तो मैं उसकी वीडियो भी बना दूंगा, वो उनके टॉपिक क्वेश्चन नहीं आते हैं, आएंगे तो बहुत सिंपल क्वेश्चन आता है, अरे उसको क्यों चिंता कर रहे हो बैकलॉग में, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। कोई ऐसा टॉपिक है जो कनेक्टेड है, ये नहीं आता होगा तो ये टॉपिक नहीं सीख सकते, वो प्री रिक्विजिट है उस टॉपिक का, वो पहले आना चाहिए तभी वो, वो तो सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी है, वो पहले करो, नहीं तो आगे की पढ़ाई कैसे करोगे। तो वो पहले कि क्या क्या बैकलॉग है, उसमें कितना कितना टाइम चाहिए बैकलॉग में आपको, और उसकी प्रायोरिटी क्या है वो बनाना है, राइट। और आप कुछ आइटम पिक करो। अब वो बैकलॉग, बैकलॉग से एक तो माथा मत खराब करो, कोई आपको आके वो, कोई आपका कोई मतलब आके मर्डर नहीं कर रहा है कि बैकलॉग आपका पड़ा है पड़ा रहने दो, आपको कोई स्ट्रेस दे रहा है थोड़ा सा, वो भी मैनेज, वही मैनेज करने की बात ही कर रहे हैं स्ट्रेस कोई कोई आपकी लाइफ बर्बाद नहीं कर रहा है, वो स्ट्रेस दे रहा है थोड़ा। तो उसमें पहले आप कुछ आइटम पिक कर रहे हैं, हर बार इस हफ्ते ये करूँगा, इस हफ्ते करूँगा, एक प्लान प्लान होगा तो बैकलॉग भी डाल दो उसमें कैसे कवर करना है, लेकिन कुछ कुछ आइटम उठाने हैं, high priority item. And please again, मैं जैसे पहले मैंने कहा कि don't make your school classes an excuse, don't make backlog an excuse. काफ़ी बच्चे टेक्स्ट करते हैं मेरे को बैकलॉग बहुत है, मेरे को समझ नहीं आ रहा कैसे करना है, मेरा पढ़ने का मन नहीं लग रहा, मुझे मुझे मेरे को फोकस नहीं आ रहा पढ़ने में, यार मैं तो ये तो बहानेबाजी हो गई। अब मैं कह रहा हूँ भाड़ में क्या बैकलॉग, बैकलॉग बैकलॉग ही रहने दो, नया बैकलॉग मत बनने दो, इस पर काम कर लो आप। और जब भी बैकलॉग मतलब कुछ कुछ अगर एक भी आइटम नहीं उठाना मत उठाने दो, लेकिन मोटिवेट नहीं कर रहे हैं, पढ़ने का मन नहीं कर रहा, नहीं पढ़ाई कर रहे हैं, तो सारा ही बैकलॉग बनेगा जो पढ़ाई चल रही है अभी। तो ये बहानेबाजी नहीं करनी है आपने। मैं कर मैं नहीं कर रहा, आप जान के करते हो, आप नहीं कर रहे हो बहानेबाजी, ये माइंड आपका चला कर पता भी नहीं चलता बहानेबाजी कर रहा है ये ये नहीं होने देना। अगर ऐसा हो रहा है तो तभी क्या हो गया, बहानेबाजी, चुप रहे, अपने अपने माइंड को बोलना चुप रहे, बाबा बकवास मत कर, बैकलॉग हो जाएगा, बैकलॉग की चिंता नहीं है अभी। तो बैकलॉग का इतना मत स्ट्रेस लो, बैकलॉग का इतना स्ट्रेस नहीं लेना है आपने, कोई बात नहीं है, हो जाएगा। अगर जितना स्ट्रेस लोगे उतना पढ़ने का मन नहीं करेगा, उतना और बैकलॉग बढ़ेगा। तो एक जो फिजिकल और मेंटल हेल्थ जो लास्ट पार्ट है मेरे इस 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 you know इस वीडियो का, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मेंटल हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है, और आजकल जो सिचुएशन है अंडर Covid है, या जो टीनेजर वाली एज है आपकी, जो टीन एज जैसे टीन कहते हैं टीन, वो उसमें माइंड जो है ना बहुत चेंजेस आते हैं माइंड के अंदर, दिमाग को सोचने का तरीका बहुत डिफरेंट, साइंटिफिक बात है कि ब्रेन इतना चेंज होता है टीनेजर का कि उसको बहुत चीज़ें अलग तरह से दिखती हैं, समझ आती हैं। ऐसे लॉजिकल थिंकिंग जो, मतलब मैं वो मैथ Physics Chemistry की बात नहीं कर रहा हूँ कि एक चीज़ को लॉजिकल थिंकिंग की जो एनालिटिकल वो है, वो उसमें मेजर चेंज आता है कि आदमी को, उनको बच्चों को मुश्किल लगता है कि ये उनके लिए अच्छा है तो कर लें, उनको अपने हिसाब से चीज़ें करनी होती हैं। तो लॉजिकल जो मतलब हमें पेरेंट्स को लगता है ऑब्वियस है यार ये तो मतलब क्यों समझ नहीं आ रहा, छोटी सिंपल सी बात है, इस टाइम पे ये कर लो, यहाँ ये कर लो, फलाना कर लो, खाना टाइम पे खा लो, खाना खा लो, ये कर लो, ये तो नो ब्रेनर है, पेरेंट्स को लग रहा होता है, बच्चों को नहीं लग रहा होता। माइंड उनकी गलती नहीं है, माइंड सोच ही नहीं पाता उस तरह से, तो माइंड में चेंजेस आते हैं वो, तो माइंड बहुत ज़्यादा मतलब, और सारी जो मेंटल प्रॉब्लम है वो माइंड के कंफ्यूज होने से ही आती हैं, स्ट्रेस से आती हैं, एंग्जाइटी से आती हैं। तो वो भी साथ में अपने थोड़ा सा जितना जिसके बस की है वो मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ को भी लेके चलना है। जैसे do some exercise daily at home, कोई बाहर जाके जॉगिंग नहीं कर सकते समझ आया, आप फील्ड में जाके खेल नहीं सकते स्पोर्ट्स समझ आ गया, लेकिन घर पे थोड़ा सा जंपिंग जैक्स ये वो कुछ मतलब अपना कोई you know कोई भी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप में फ्री एक्सरसाइज के टिप्स होती हैं कैसे घर पे बैठ के तुम आप मतलब कर सकते हो, राइट। मतलब जो हम पुराने ज़माने में डंड कहते हैं, डंड लगा लो आप, पुशअप लगा लो, मतलब जंपिंग जैक्स है, मैंने वीडियो बनाई थी कि कैसे आप you know कंस्ट्रेंट रह के आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, तो कुछ एक्सरसाइज ज़रूर करनी है दस पंद्रह मिनट डेली। और this is something very important कि आपने स्लो एंड डीप ब्रीदिंग करने की कोशिश करो, उससे आपका स्ट्रेस लेवल बहुत कम हो जाता है। पेरेंट्स को भी आइडिया होगा, वो सिखा देंगे आपको, क्योंकि हमारा माइंड और जो ब्रीदिंग है बहुत हाईली कनेक्टेड है। अगर हमारी ब्रीदिंग सही हो गई तो माइंड की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाती है। इवन माइंड एंड बॉडी दोनों ही ब्रीदिंग से कनेक्टेड है। तो मतलब कोई वीडियो के थ्रू कर लो, कोई पेरेंट्स है, किसी से सीख लो, कुछ नहीं है, बस स्लो एंड डीप ब्रेथ करनी है। और थोड़ा सा जब स्लो एंड डीप कर रहे हैं तो थोड़ा साउंड नहीं आनी चाहिए सांस लेने की, साउंडलेस ब्रीदिंग जिसे कहते हैं। तो तो वो आपने कोशिश करनी है पाँच मिनट दस मिनट दिन में दो बार अगर आप करेंगे तो आप लाइफ बिल्कुल चेंज हो जाएगी। आप देखोगे क्या इम्पैक्ट आया आपकी लाइफ में। शुरू में मुश्किल लगेगा, लेकिन शुरू में पता नहीं चलेगा कि आप इसका क्या फ़ायदा है स्लो एंड डीप ब्रीथिंग का, लेकिन आपकी कंसंट्रेशन लेवल, आपका स्ट्रेस माइंड का, राइट, आपकी जो इनर हेल्थ है, और आपको पता ही Covid के टाइम तो सारा सांसों का ही खेल है, ब्रीदिंग का ही सारा गेम है। तो कोशिश करनी है आपने जितना नीचे डीप, स्लो एंड डीप नीचे लेके जाना है। ये भी ये भी मेरी भी साउंड आई थी, साउंड भी के बगैर ही करने की कोशिश करनी है, लेकिन कोई बात नहीं, धीरे धीरे हो जाएगा। मैं देखो, मैं तो गाइड ही कर सकता हूँ, बाकी आपकी मर्जी है। अगर योगा कर सकते हो, yoga is in thing, you know, अभी वर्ल्ड योगा डे गया था, हमारे VMC के स्टूडेंट्स तो करते ही योगा, तो हमने तो यूट्यूब पे लाइव भी किया था, वो भी वीडियो पड़ी होगी वहाँ पे, तो वही जो गुरुजी करा रहे हैं उनसे ही सीख लो। तो वो भी एक मतलब कहीं से भी सीख लो, डजेंट मैटर कहाँ से कर रहे हो, यूट्यूब से देख के कर रहे हो, कुछ एक योगा कर सकते हैं, ऑप्शन है। मैं नहीं कह रहा सारी ऑप्शन करनी है, मैं ऑप्शंस बता रहा हूँ कि कहीं ना कहीं ये चीज़ें फिजिकल योगा तो खैर माइंड एंड फिजिकल दोनों पे इम्पैक्ट करता है, लेकिन मतलब फिजिकल और माइंड दोनों की चिंता करनी है। घर में ही कई कई स्टूडेंट्स कह रहे थे हम तो घर में ही ऐसे, मतलब ठीक है छोटा घर है कोई बात नहीं, कई स्टूडेंट ऐसे करते हैं कि ऐसे वॉक करते रहते हैं कमरे में, थोड़ा सा कम से कम कुछ तो स्टेप्स हो रहे हैं, स्टेप हो रहे हैं तो मतलब कुछ तो एक्सरसाइज हो रही है ना उनकी। तो क्योंकि बॉडी में एनर्जी फ्लो भी होनी चाहिए, अगर एनर्जी फ्लो नहीं होगी, हर चीज़ के लिए हमें एनर्जी चाहिए। जो खाने से एनर्जी आती है हमारी, वो एनर्जी आपकी वो फिजिकल मतलब एनर्जी जो ट्रैप नहीं होनी चाहिए बॉडी में। तो कई बार फिजिकल एक्टिविटी करके वो एनर्जी मूवमेंट होती रहता है एनर्जी का। एंड सबसे बहुत सबसे इंपॉर्टेंट बात स्लाइड की है यार, ये ध्यान रखो कि सबसे इम्पोर्टेंट आप अपने लिए खुद हो। You are the one, you are most important than anything else in this world. आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। तो कोई भी चीज़, बेशक वो पढ़ाई हो, वो करियर हो, मतलब हो सकता है कुछ पेरेंट्स को मेरी बात अच्छी नहीं लगेगी, तो आपकी you know physical and mental health सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, एटलीस्ट मेंटल हेल्थ इस एज में। तो कोई भी चीज़ आप इसको बहानेबाजी मत बनाना देखना, लेकिन कोई भी चीज़ सुपर स्ट्रेस दे रही है आपको तो थोड़ा सा उसका स्ट्रेस कम करना प्रायोरिटी होगी। मैं नहीं कह रहा कि पढ़ाई छोड़ दो, मैं नहीं कह रहा हूँ, गलत मत समझना, तो उस टाइम आपका सबसे हाईएस्ट प्रायोरिटी होगी उस स्ट्रेस को कम करना है। स्ट्रेस को कम करना है तो जो एक्टिविटी बहुत स्ट्रेस दे रही है एक मिनट छोड़ दो एक्टिविटी को। अब पूरी पढ़ाई नहीं आ रही इसमें, पूरी पढ़ाई छोड़ दी, कोई चीज़ है, कोई मतलब कोशिश करना है, पहली प्रायोरिटी हमारी होगी हमें माइंड को साउंड रखना है। तो कोई चीज़ मेंटल स्ट्रेस दे रही है हमें तो उसको कम करना है, या डिस्कस कर लो किसे कैसे कम करना है, खुद नहीं पता वो कैसे कम करना है, लेकिन समझना कि कॉलेज जाने से, अच्छे कॉलेज जाने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारा माइंड बहुत साउंड रहना चाहिए। तो बिगनिंग है यार, अभी तो मतलब कॉलेज जाना तो अभी तो करियर, आपकी लाइफ शुरू भी नहीं हुई मैं कहूँगा, मतलब अभी तो आप अपने मतलब पेरेंट्स के साथ कनेक्टेड बड़े प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट में बड़े हो रहे हो। जब भी तो रियल लाइफ जैसे आप अपनी लाइफ बोलोगे जियो के जाके, वो कॉलेज शुरू होने से शुरू होती है। जब आप वो एक फेज़ खत्म होता है लाइफ का, बाहर निकले हो, पेरेंट्स से डिसोसिएशन आता है कि आप, आपको खुद अपने सर्वाइव होना है, वो लाइफ है आपकी बिगनिंग। तो अभी तो पहले से ही आप मतलब अपना, अ, health, mental and physical health ख़राब कर रहे हो, अभी लाइफ शुरू भी नहीं हुई है। जस्ट बिकॉज कि आप ए कॉलेज नहीं बी कॉलेज चले जाओगे, बी नहीं जाओगे सी जाओगे, अरे लॉन्ग रन में इतना नहीं फ़र्क पड़ता इन चीज़ों का, नहीं फ़र्क पड़ता इन चीज़ों का। लॉन्ग रन में कोई मतलब थोड़ा फ़र्क पड़ेगा, लेकिन वो थोड़ा कहीं ना कहीं आप बाद में कवर कर लोगे। लेकिन मैं ये मैं गलत मत समझना, ये नहीं कह रहा हूँ पढ़ाई मत करो, पढ़ाई करो, बड़ा पॉजिटिव, पॉजिटिव रह के पढ़ाई करनी है, पढ़ाई भी अच्छी होगी, पॉजिटिव रह के पढ़ाई करनी है, स्ट्रेस, मेंटल स्ट्रेस लेके नहीं करना, मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। तो गाइज मैंने अब मैं बस फाइनल वर्ड्स हैं, मैं इसमें कुछ चीज़ें समराइज, पांच चीज़ें और बोल रहा हूँ लास्ट में कि देखो यार, मतलब टाइम अपना जो टाइम ही नहीं है तो क्या हो, मतलब क्या करोगे, मैनेज ही नहीं क्या करोगे अगर टाइम ही नहीं है आपके पास तो। तो इतना तो मान के चलो, अगर हम करियर मेकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जो हमारा पूरा करियर चेंज करेगा, उसके लिए हमें टाइम तो देना पड़ेगा, टाइम देना पड़ेगा, वो सेक्रीफाइसेस तो करने पड़ेंगे, वो बेशक तो मतलब आपके कुछ जो बहुत टाइम सकिंग चीज़ें हैं, आप कोई बहुत हाई लेवल का म्यूजिक सीख, सीख रहे हो, किसी को गेमिंग का शौक है, खेलने का, किसी को बनाने का भी शौक है, मतलब कंप्यूटर प्रोग्राम बनाने का शौक है, ये सब चीज़ें जो आपके टाइम में बहुत डेंट डाल रही हैं, टाइम आपका सक कर लेती हैं, इनको थोड़ा पोस्टपोन करना पड़ेगा जब तक कि आप कॉलेज नहीं चले जाते। तो ब-, दस बारह घंटे मिनिमम, मैं दस आठ में लिखना नहीं चाह रहा था मैं, लेकिन मैंने जूनियर बच्चे भी होंगे इसलिए लिख दिया है, बारह घंटे आधा दिन आपका इन पक्का जाना चाहिए school की पढ़ाई, कोचिंग की पढ़ाई, मिनिमम बोला है मैंने, मिनिमम है कि इनमें जाना चाहिए। फिर आपने सेकंड ध्यान रखना है कि प्रॉपर प्लान एंड, अ, शेड्यूल होना चाहिए, उससे आपका आउटपुट मैक्सिमाइज हो जाएगा, उससे आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा, आपसे दिमाग में क्लस्टर, क्ल-, दिमाग में मतलब क्लस्टर्ड नहीं रहेगा, क्लीन रहेगा दिमाग आपका। No backlog, no new backlog, backlog है छोड़ो उसको, नो न्यू बैकलॉग, मतलब कसम खानी है, नो न्यू बैकलॉग। फिर हमने जो लाइव क्लास है या जो ऑनलाइन पढ़ रहे हो उसको इफेक्टिव कैसे करना है वो ध्यान रखो, वहीं से आपकी एफिशिएंसी आनी शुरू होगी, वहीं से आपका टाइम भी बचना शुरू हो जाएगा अगर अच्छी तरह कर रहे हो उसको। And keep your mental and physical health sound, very very important. अगर गाइस, अ, आज इतना ही बात करेंगे, अगर आपको मतलब ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप ज़रूर लाइक कर देना और शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है, जैसे भी आपको ठीक लगे please do it so that we should get the motivation to record such videos, right. अगर क्योंकि, uh, based on you know how you respond over this video, you know we, we The whole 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 system will work account around that. अगर वीडियो नहीं अच्छी लगी अलग बात है, अच्छी लगी है तो make sure you like it and you know you comment देंगे तो और अच्छी बात है। Thank you guys, thank you for listening you know my views on handling the current situation.